हाई दोस्तो नमस्कार महिंभालूक राज दोस्तो आजखी इस度 में हम बात करेंगे Bitcoin के बारे में Bitcoin के Price क्योंकि दूस्तो लोग जो है जानना चाते है कि Bitcoin का Price क्या हो सकता है 2023 के इंड तक में 2024 में क्या होगा Bitcoin का प्राइज़ा और साथ में 2025 तक में Bitcoin कितना उपर जा सकती है कितना all time high बना सकती है यह जनने में लोगों को इंट्रेस्ट है तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इन सौर्ट में आपको directly में बताने वाला हूं कि 2023 तक में क्या prediction मेरा निकल के आ रहा है कि BTC के लिए वो में बताऊंगा 2024 में जब bitcoin का अंदर halving करेगा 2025 में वो कितना हो सकता है तो इस वीडियो में इन सौर्ट में आपको बताने वाला हूं डिटेल में अगर देखना चाहते है prediction कि क्यों ऐसा मैंने बोला तो इसके लिए आप इन सभी वीडियो को ज़रूर देखना link मैं देदूंगा description box में उसको आप डिटेल में क्रिप्टो से पैसे तब बनेंगे जब आप सही टाइम पे investment करेंगे और सही टाइम पे investment करने के लिए हमें BTC के price moment को समझना जरूरी है क्योंकि BTC जो है एक leader है mother of all cryptocurrency है सारे cryptocurrency को lead करता है अगर BTC अप जाएगा तो सारे cryptocurrency में अप देखने को मिलेगा अगर BTC डाउन जाता है तो सारे crypto में downfall आपको देखने को मिलता है तो इसलिए सबसे पहले BTC का price moment को समझना जरूरी है कि कब क्या price होगा bitcoin का तो दूसरों यह अगर हम बात करें BTC के बारे में तो BTC का price moment actually है na BTC के अंदर जो block creation होता है उस पर depend करता है और block creation के लिए मैंने अल्लेडी बोला कि इन सब्सक्राइब करती है और कुछ लोग बात कर रहे है कि bitcoin नहीं बलकि क्या crypto में बुल मार्केट आ चुका है बुल मार्केट स्टाट हो चुकी है ऐसे बहुत सारे लोग comment कर रहे है और बहुत सारे लोग पुरी यूटूब पे चोटे बड़े creator जो है ऐसे ही बात कर रहे है कि बुल रन स्टाट हो चुका है क्या actually बुल रन स्टाट हो गया है तो मेरा answer है नहीं अभी बुल रन का मतलब क्या होता है उसे कहेंगे कि उस एर में बहुत ही तेज़ी से मूब करता है उतना तेज़ी से अधर में नहीं देखने को मिलता है तो बीटीजी का मूब्मेंट जो है उस प्राइम काफी तेज़ी स्टेज हो जाती है काफी पारबोलिक अप्रेंट हो जाता है उस एर क पर रहा है BTC के अंदर कितना block create हो रहा है block creation पर होता है तो देखा यह जाता है कि जब भी bitcoin का 0-70 पहले समझ जब भी bitcoin का halving होता है उस halving के बाद market में bull run आता है तब bitcoin के अंदर 2030 में halving नहीं होना है 2024 में bitcoin के अंदर halving होगा और 2024 में कब होगा अप्रील महीने के करीब में है उसी के आस्वास में होगा तो bitcoin का halving होगा अप्रील महीने 2024 में और उसके बाद उसी महीने के बाद से आप देखो के bitcoin के अंदर rally आएगी जबरदस rally करेगा और 2025 के second quarter तक यानि June महीने तक मालो मेरे अनुसार 2025 के जून महीने तक bitcoin जो अपना नया all time high create कर देगा वो नया all time high होगा तिर उसके बाद price गिरना start हो जाएगी अगर कोई लोग सोच रहे कि हम अपने crypto को 2023 तक hold रखेंगे 2029 तक hold रखेंगे तो वो बेवकुफी करेंगे वही गलती करेंगे जो 2022 पे लोग crypto को hold करके रखे थे 2022 में आपका portfolio 90% नीचे गिर गया तो अगर जो लोग 2026 में भी hold रखेंगे तो वो एक नया all time high जो create होगा जो उनका portfolio होगा फिर से बापस गिर के 90% नीचे down आसकता है और ये चीज़े repeat होगी और ये सारे चीज़े मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने detail में analyze किया है बिछले 10 सालों के data को Bitcoin कैसे move करती है और क्या factor है जिस पर depend करता है Bitcoin का price movement तो मैंने देखा कि block पे movement का और मैंने पहले ही prediction किया था कि beer market end हो सकती है जनवरी month में expected होता है कि जनवरी month में इंड हो गया और reality में देखने को मिल रहा है कि BTC का इस साल स्टार्ट होने के बाद जनवरी month आने के बाद BTC में pump आपको देखने हो मिला है एक मार अगर BTC 25,000 के उपर चला गया तो फिर समझाना BTC के अंदर यानि ये समझाना कि अब market से beer जो trend है ना वो खतम हो गया अब trend नहीं आया bull run नहीं start हुआ लेकिन beer market जरूर इंड हो जाएगा अब यहां साच चलता क्या है जब भी beer market इंड होती है तो beer market के बाद market में bull run नहीं आता है बलकि side भी up trend आता है बहुत तेजी से price उपर नहीं जाती है लेकिन दीरे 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 उपर जाती है बीटीसी का मैं बात कर रहा हूँ लेकिन बीटीसी के अंदर हलकापूल का भी pump होगा ना तो बाकि other जो alt coin है और जो खास करके जो छोटे low market cap बाले coin होगे लेकिन fundamental coin होगे जब से मैं बताया हूँ तब से सभी coin में देखेंगे कोई 2x, कोई 3x, कोई 4x इस तरीकी से return भी दे चुकी है 50% से से ज़्यादा ही सब return दिया जितने भी coin मैंने आपको suggest किया हूँ एक बार जाकर check out करिये जो भी मैं इसे recently में January month में and कुछ December month में जो भी coin में ने suggest किया उन सभी coin का आज जाकर देख लो कि कहां पहुँच गई है उसकी price तो दोस्तों ये तो समझ में आ गया है कि market में अभी bullrun start नहीं हुआ है bullrun start होगा 2024 के April महिने के बात से हम यानि 2024 में bullrun आयेगा और 25 तक राने वाला है 25 तक में bitcoin एक नए all time high create कर देगा अभी side way market चलने वाला है BR market जब end होता है तो market side way चलता है और ये side way का मतलब ऐसा नहीं side way up print होगा यानि धीरी धीरी price उपर जाएगा अब सेकेंड जो बात करें 2023 तक में फिर भी price कहां तक जाएगी side way up print market में bitcoin का price क्या हो सकता है तो दूसों 2023 तक में मेरे अनुसार मेरे prediction है कि BTC का price जो है कि करीब 35,000 से 40,000 डॉलर के करीब में रह सकता है 2023 के end तक में and 2024 में जब जिस समय bitcoin में halving होगा तो halving के वक्त में bitcoin का price 45,000 डॉलर तक उसके करीब रह सकता है ज़्यादा नहीं रहने वाला है 45,000 डॉलर के करीब में ही रहेगा bitcoin का price लेकिन अब उसके बाद bitcoin का price जैसे ही halving होगा तो halving के बाद जो bitcoin में rally होगी तो वो 2025 तक में minimum bitcoin जो है 70,000,000 डॉलर से 1,500,000 डॉलर के बीच में रह सकता है 1,25,000 डॉलर से लेकर 1,50,000 डॉलर के बीच में trade करेगा उस समय जब bitcoin में एक नया all time high create करेगा 2025 में ये possibility है अब bitcoin के अंदर अगर इतना गुना यानि 6 से 7 गुना का pump हमें देखने को मिलता है तो other crypto में जो और भी fundamental coin है जैसे BNB है, Ethereum है और भी AVAX है जो पहला बार अभी bull run देखेगा 24 सन 25 में जिसका list भी मैंने आप लोगों को दिया हूँ तो जो पहला बार bull run देखेगा दूसरों और लेकिन fundamental भी है उसका अपना एक huge case है scam token नहीं है तो वो ऐसे coin के अंदर 100x से ज़्यादा return देगा मैंने detail में इस वाले वीडियो में बात किया हूँ तो वो ऐसे coin का list मैंने आपको दिया हूँ इन सभी coin को एक बार consider करिए ये सभी coin बहुत अच्छा profit आपको निकाल कर देगी और इसके साथ साथ में दूसरा ऐसे coin को मैं find भी गर रहा हूँ बात किया पिछला पूरा history भी मैंने आपको दिखाया हूँ कई सारे coin में 90% coin में आप देखोगे कि पहला bullrun में वो 100x से ज्यादा growth लेता ही लेता है तो दोस्तों ये रही information छोटी सी information थी लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है तब ही हम crypto से पैसे बना पाते है otherwise आप नहीं बना पाऊंगे क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगी कि market में हमेशा fluctuation होता है उस fluctuation में आप हमेशा घवडाते रहोगे कही market यहां से नीचे तो नहीं गिरेगी कही market यहां से उपर उठ जाएगी हम investment नहीं करें तो फिर profit नहीं बनेगी ऐसे दुबीदा हमेशा बना रहेगा लेकिन एक बार BTC के price moment को समझ जाओगे तो आपको समझ में आजाएगा कि market चाहे कैसे चलेगी अभी 2030 में हमें कितना profit देगा यह समझ में आजाएगी तो कि इसलिए Bitcoin के price moment को समझना जरूरी है तो इन सबी वीडियोस को एक बार जरूर देखना उसमें मैंने बात किया कैस्तर किसे Bitcoin के अंदर block create होता है और उस block creation में क्या होता है जानने बाद मिलते है नेक्स वीडियो में